हेलो, मैं शांति स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल Gaonkishanti में। कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो अभी मैं बना रही हूँ सत्तू का पराठा और मैं खिलाऊंगी इनको। देखिए लेटे हुए हैं और आज सुबह सुबह का नाश्ते में मैंने आज सत्तू के पराठे बनाए हैं और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। मैंने बहुत बार रेसिपी शेयर की है। तो मैं इनको दे के गई तो वो पूछ रहे हैं कितना सारा लेके आ गई। और उसके बाद मैं जो हूँ वो अपना बहुत सारा काम करूँगी। लेकिन आज ना मैं बहुत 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 ज़्यादा ही खुश हूँ। और यूट्यूब की तरफ से एक खुशखबरी है और आप सबकी तरफ से भी वो सारी चीज़ें मैं शेयर करूँगी आप सभी के साथ। और यहाँ पे शाम के लिए मैं गो-, गोईठा जो है ना इसको फैला देती हूँ कि अगर थोड़े बहुत सूखे नहीं होंगे तो सूख जाएंगे, क्योंकि आजकल, अ, खाना ना मैं आंगन में ही शाम को बना रही हूँ। तो ये जो मेरा मिट-, चूल्हा है इसको मैं अच्छे से ये चूल्हा को क्या बोलते हैं, अ, लीप पोत के अच्छा कर दूँगी ताकि इस पे शाम को जब खाना बने तब तक ये सूख जाता है। तो वही वाला काम मैं कर रही हूँ। आप सब गांव में ये सारी चीज़ें नॉर्मल होती है हमारी ज़िंदगी की। और जब हम डेली रूटीन दिखाते हैं तो अपनी यही, अ, डेली रूटीन की चीज़ें ही शेयर, अ, करूँगी आप सबके साथ। तो इस तरीके से कौन-कौन किया है बचपन में तो हमारे यहाँ ना मायके में तो वैसे वाला चूल्हा था, वैसे प्रॉपर। ये मेरा ईंटा वाला चूल्हा है ना, जब ज़रूरत होती है तो हटा देती हूँ और जब मेरे को खाना बनाना होता है तब मैं इसको बना देती हूँ। तो ये मैं ठहर ठहर देना बोलते हैं, मतलब इसको अच्छे से साफ़ सुथरा हम करके रखते हैं। रोज़ मैं शाम को ये करती हूँ, लेकिन आज मैं सुबह सुबह ही कर दे रही हूँ। जब भी मुझे टाइम मिलता है मैं अपना काम सोचती हूँ कि निपटा लूँ। बोलना। बात इस इतने से मटर की दाने की नहीं है। हम किसान ना इस अन्न का ना बहुत कदर करते हैं और बहुत इसको संभाल के रखते हैं, तभी ये सबके थालियों तक जा पाता है। ये नहीं कि इसमें से कितना निकला निकला अनाज है, अनाज की कदर करनी चाहिए। इसलिए मैं सारा चीज़ जो है वो ना एक एक दाना इसका निकाल के रख लेती हूँ। और कुछ नहीं तो इसको अच्छे से थोड़ा सा और साफ कर देंगे तो दो दिन के छोले का काम तो चल ही जाएगा। और ये बहुत, यही खरीदने जाएंगे तो चालीस पचास साठ रुपए का मिलता है, और जो अनाज नुकसान होगा वो अलग से।
आज मैं आप सबके साथ ना अपना स्किन केयर रूटीन शेयर कर रही हूँ। बहुत टाइम से किया नहीं और आप सब पूछ रहे हैं तो, तो सबसे पहले मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ WOW Skin Science का Himalayan rose foaming face wash. ये फेस वॉश ना क्लिनजिंग और टोनिंग फेस वॉश है और ये फेस वॉश ना 98.7% नेचुरल इंग्रेडिएंट से बना हुआ है। इसमें रोज़ वाटर, एलोवेरा एक्सट्रैक्ट, इसमें विटामिन ई और प्रो विटामिन बी फाइव के साथ ही आता है। और ये सिर्फ आपके ना स्किन के मेकअप को नहीं रिमूव करता, बल्कि ना ये डीप डर्ट को भी क्लीन करता है। ये फेस वॉश ना आपकी स्किन को फ्रेश और सॉफ्ट बनाता है और दे और आपकी स्किन को ब्लेमिश को दूर करता है और इवन टोन स्किन देता है। इस फेस वॉश के साथ साथ ना आपको आपका स्क्रब भी हो जाता है, आपको अलग से स्क्रब करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इसमें किसी भी तरह का कोई भी केमिकल नहीं है, मेड इन इंडिया है, पैराबिन फ्री है। और सेकंड में जो यहाँ पे यूज़ करने वाली हूँ वो है
ये है WOW Skin Science का hyaluronic acid face serum.
ये जो फेस सीरम है ना वो 98.7% नेचुरल इंग्रेडिएंट से बना हुआ है।
अगर आपकी स्किन थोड़ी सी भी ड्राई है ना तो मैं हाईली इस सीरम को आपको रेकमेंड करूंगी।
और ये मदद करता है हमारी स्किन को हाइड्रेट करने में और हमारे एजिंग को कर, कम करने में ना ये हेल्प करता है। और हमारे स्किन से जो मॉइस्चर खो गया है ना उसको वापस लाने में भी ये बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। आपकी स्किन को सॉफ्ट और सपल बनाता है और ये सीरम आपकी स्किन को हाइड्रेट करता है, स्मूथ भी करता है। और ये ऑल स्किन टाइप है। और आज मैं जो भी प्रोडक्ट आपको दिखा रही हूँ ना उसका ना लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। ये है WOW Skin Science
Hyaluronic acid water gel.
ये जेल आपके ड्राई और पैची स्किन को हाइड्रेट कर, करने में हेल्प करता है और आपकी त्वचा की खोई हुई नमी को वापस ले आता है। इसको यूज़ करने से ना आपकी स्किन स्मूथ और सफल सॉफ्ट हो जाती है। और इसको ना यूज़ करना बहुत ही आसान है क्योंकि जैसे आप इसको प्रेस करेंगे ना तो जितनी क्वांटिटी में आपको चाहिए ना ये बाहर आता है और आप इसको टैप टैप करके ना अपने फेस पे अप्लाई कर लीजिए। बार बार ना आपको आ, मतलब फिंगर से बार बार क्रीम लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है।
वाव के जो प्रोडक्ट होते हैं ना वो मेड इन इंडिया होते हैं, इसलिए ये मेरे को पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद है और इसमें किसी भी तरह का हार्मफुल केमिकल अभी नहीं होता, तो आप इसको ले सकते
ये वाटर बेस मतलब ये वाटर बेस जेल है जो आपकी स्किन की स्किन को हाइड्रेट करता है और ये जेल आपकी स्किन को ना डीप हाइड्रेशन देता है। इससे इसकी स्मेल भी अमेजिंग है और ये पैची ड्राइनेस डल स्किन के लिए ना बहुत ज़्यादा अच्छा है और लिंक डिस्क्रिप्शन में।
हेलो गुड मॉर्निंग, कैसे हो आप सब? आई कचरी देख के का का याद आवता बचपन का खेत में से कचरी कबारल चोरा के खाइल।
घरे आइल तब खाइल, सब याद आ रहा है। और ये अभी हस्बैंड आज सुबह सुबह ही खेत पे गए थे, चना में ना दवाई छिड़का गया है, मतलब ये इस वाले चने में नहीं, ये निकाल के उसके बाद छिड़कवाया गया है, क्योंकि इसमें ना कीड़े लग जाते हैं। बहुत सारा खेती में भी बहुत मेहनत होता है। तो एकदम सुबह सुबह ही चले गए थे, मुझे लगता है सात बजे वो निकल गए थे घर से। तो ये वाली कचरी लेके आए हैं और इसकी ना पकौड़ी बनती है, ऐसे कच्चे खाने में कितना अच्छा लगता है। और पता है मैंने कल कोई वीडियो नहीं शूट किया, कल और परसों दो दिन, क्योंकि मेरे को जुकाम था। और एक मैंने साड़ी वाली वीडियो जो शूट की, तो thank you so much, आप सबने मुझे उस वीडियो के लिए सपोर्ट किया। हालांकि मैंने आ, मैं कहीं बाहर जाके नहीं किया था, वो मैंने अपने आंगन को ही एक शूटिंग हॉल जैसा बना दिया था, और मैं ताकि मैं क्रिएटिविटी दिखा सकूं कि घर में रह के, गांव में रह के हर चीज़ पॉसिबल है, हम हर चीज़ कर सकते हैं। और ये नहीं कि हम शहर में हैं तो ही हर चीज़ें कर सकते हैं, बशर्ते सीखने की ज़रूरत होती है। लोग ब्लाउज़ को लेके, तो वो ब्लाउज़ के लिए मैंने बहुत सारा पैसा लगा के, बहुत मेहनत लगा के, पैसे से ज़्यादा सीखा है, तब मैं अपने ब्लाउज़ को अच्छे से डिज़ाइन कर पाती हूँ। तो ये देखिए, ये कचरी हम जा रहे हैं खाने के लिए, और होरहा की भी वीडियो आएगी, तो आ जाइए आप सब भी, बैठ के छील के खाते हैं। और इसको देख के ना अरम्या भी आ गई। अरम्या हेलो करो सबको। अरे ये कचरी आई है हमारे घर में, इतनी सारी आई है, इतनी सारी, बहुत सारी आई है कि हम बचपन में जब छोटे थे तो कैसे हम लोग स्कूल जाते थे तो रास्ते में खेत पड़ता था, तो उसमें से कचरी निकाल के खाते थे, क्योंकि हमारे मायके में खेती तो होती थी बट चने की नहीं होती थी। पापा चाचा यहाँ रहते नहीं थे और बड़े पापा टीचर हैं तो उनको टाइम नहीं होता था, और इन सब खेतों में ना जाना। तो हमारे खेतों की कचरी तैयार हो गई है, तो आप सब भी आ जाइए, मिल के खाएंगे हो रहा कचरी सब कुछ। बड़ी खुशी सी होती है जब ये लेके आते हैं ना ये सारी चीज़ें हो रहा बनाने के लिए। इसका ना मैं पकौड़ी भी बनाऊंगी आज, ये शायद हम लोग कच्चे खा जाएं, लेकिन अगर इसमें से मैं थोड़ा सा बचा सकूं तो मैं बना के आपके साथ शेयर कर। आज मैं बहुत खुश हूँ, रीज़न मैं थोड़ी देर में बताऊंगी। हाँ बेटा, फोन है, ये किसका फ़ोन है?
नंबर से आ रहा है।
हाँ जी। उसके बाद यहाँ देखिए हम कचरी खाने में इतने ज़्यादा मगन में हो गई हूँ, पता नहीं कि, आ, किससे बातें कर रही थी, आ, मतलब मेरे को लग रहा है रम्या थी, किसी को मैं ऐसे आंखें घूर घूर के डांट रही थी। ये सब करने के बाद मैं आ गई हूँ, जा रही हूँ मैं चाय बनाने। और आज मैंने ना, आज है दिन, आज कौन सा दिन है, आज आज शायद मंगलवार है, शायद मंगलवार है। तो मैंने बाल धोए थे और बाल धोने के बाद ना मेरे को मेरे बाल ना काफ़ी टाइम लग जाते हैं मेरे बालों को सूखने के लिए। तो आज मैं वो चीज़ भी दिखाऊंगी जो यूट्यूब की वजह से मुझे मिली है, जो करोड़ों रुपए भी खर्च करके नहीं कमाई जा सकती। तो वो चीज़ मैं आपको दिखाने वाली हूँ। बस चाय बना के आती हूँ तो फिर दिखाती हूँ। तो हो गई है थोड़ी थोड़ी शाम और मैंने सोचा कि मैं इस मैं दिखा दूँ। अब तक कब से इंतज़ार कर रहे होंगे कि आखिर मैंने इतनी खुशी की बात वजह क्या है, क्या ऐसा मिला है मुझे यूट्यूब और आपकी वजह से। देखिए पहले मैं चैनल बनाई Gaonkishanti, आप सबने मेरे को सपोर्ट किया तभी मैं हूँ Gaonkishanti. और इस Gaonkishanti का नाम मतलब तभी हुआ जब यूट्यूब हुआ। और मैं कोटि कोटि धन्यवाद करूंगी माता रानी का, दूसरा मैं यूट्यूब के प्लेटफॉर्म का, और तीसरा कि जब मैं यूट्यूब पे आई तो आप सबने मुझे सपोर्ट किया, इतना सारा प्यार दिया। तो वो गिफ्ट है, मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये है Gaonkishanti और ये है मेरी फ़ोटो, ये देखिए नज़दीक से देखिए, और यहाँ पे लिखा है हैशटैग Gaonkishanti. और ये मेरे लाइफ का ना, अ, सबसे इम्पोर्टेंट, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट गिफ्ट है, क्योंकि ये ना पैसों से ख़रीदा जा सकता है, करोड़ों रुपए दे के भी ना मेरी इस खुशी को कोई नहीं खरीद सकता, क्योंकि ये ज़िंदगी इसने बना दी है। हैशटैग Gaonkishanti. और ये गुजरात से आई थी ना बनारस, और ये मुझे सरप्राइज़ मिला था। मैं उस दिन बहुत रोई थी, बहुत रोई थी। ये वाली फ़ोटो की मैं कहानी बता दूं कि ये मतलब खींचा नहीं गया था, ऐसा नहीं था कोई ये पोज था। ये मेरे हस्बैंड के बर्थडे वाले दिन की फ़ोटो है और मैं ऐसे करके ऐसे झुक के कुछ कर रही थी और उन्होंने खींच लिया था। और यही वाली फ़ोटो वो लोग और Gaonkishanti को ना, Gaonkishanti आप सबने बनाया है, इसलिए मेरी हर छोटी सी खुशी, मेरा हर छोटा सा दुख जो होता है ना, वो मैं आप सबके साथ शेयर करती हूँ। पहले मैं अपने भोलेनाथ और माता रानी से शेयर करती हूँ, उसके बाद मैं आप सबसे शेयर करती हूँ। मुझे नहीं डर लगता है कि कौन क्या कहेगा, कौन क्या सोचेगा, उस पर, आ, लोग, लोगों के रिएक्शन क्या होंगे, लेकिन मैं बहुत खुश थी। और ये मैं बताना चाह रही थी आप लोगों को, और मैं उसी टाइम बताना चाह रही थी, बट मैंने इसको रख दिया था। आज मैं बैग देखे, मैं सोचा और इतनी बड़ी खुशी, और मैंने आप सबको अभी शेयर अभी तक नहीं की। तो ये मैंने इंस्टा पे डाली थी और वहाँ पे मेरे इंस्टाग्राम पे मुझे ढाई हज़ार इस, अ, फ़ोटो पे लाइक भी मिला था और मुझे बहुत खुशी हुई थी। तो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा, यही मैं आप सबके साथ बताना चाह रही थी। और अभी देखिए धीरे धीरे हो गया है शाम का टाइम, ये कपड़े वगैरह मैं फोल्ड करूँगी और आज मेरे घर पर कोई आने वाला है। अगर वो कंफर्टेबल रहे कैमरे के सामने आएंगे तो मैं ज़रूर शेयर करूंगी कि कौन आ रहा है, लेकिन अगर उन्होंने मना कर दिया, क्योंकि मैं, मेरा जो यूट्यूब है ना, मैं आज तक किसी को, क्योंकि किसी को मैं कभी ज़बरदस्ती नहीं दिखाती। मैं ये नहीं बोलती कि आप मेरे चैनल पे आइए या कैमरे के सामने आइए, मेरे घर पे कोई भी आता है तो, क्योंकि यूट्यूब मेरी पूजा है और मैं किसी और की वजह से मैं इसको ख़राब बिल्कुल भी नहीं कर सकती। मैं बहुत मेहनत करके यहाँ तक हूँ और आप सबके मेरे ना होठ है कैसे फट गए हैं, कैसे अजीब से हो चुके हैं। वो गर्मी का धीरे धीरे सीज़न चल रहा है और अरम्या के, अ, जो आज मैंने साड़ी नहीं डाला, पता नहीं क्यों मेरा मन ही नहीं करता, कर रहा था आज पहनने का, अ, क्योंकि मैंने आज पाँच छः साड़ियाँ ना प्रेस की है और प्रेस करना मेरे को बहुत मुश्किल का काम लगता है, बहुत ज़्यादा। और पता नहीं एक्साइटमेंट में क्या क्या बोल दी। तो हाँ, तो कोई आने वाला है तो उनके आने की तैयारी करनी है और वो जो करी कचरी आई है ना, उसमें से मेरे को पकौड़ी बनानी है, तो वो भी निकालना है। और अकेले रह के बहुत सारे काम हो जाते हैं, मतलब रोज़ का मैं डेली रूटीन ही तो ऐसे सब करके आपको शेयर करती हूँ, कोशिश भी करती हूँ कुछ अच्छी चीज़ें दिखाने का। अभी कुछ अच्छा बनाने भी वाली हूँ तो, अ, वो भी दिखाऊँगी। और पचास रुपये की ना यहाँ पर ज्वेलरी बेचने के लिए कोई आया, पता नहीं कैसी, तो रास्ते से सुनाई दे रहा था। तो मिलती हूँ एक अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सब अपना बेहद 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 ख्याल रखें। थैंक यू सो मच मुझे इतना सारा प्यार, सपोर्ट और इस Gaonkishanti को जो आपने बनाया है ना, मैं पूरी कोशिश करूँगी कि मैं आपकी उम्मीदों पे खरे उतरूँ। और कभी जब मेरे से गलतियाँ होती है, आप लोग डांटते हैं, बैड कमेंट करके मेरे को समझाते हैं, वो अच्छा लगता है। लेकिन हेट कमेंट और बैड कमेंट में बहुत अंतर होता है। और बस खुश हूँ, बस बस मैं इस टी शर्ट को जल्दी पहनना चाह रही हूँ। मतलब मैं इसको पहनूंगी नहीं क्योंकि ये ख़राब हो जाएगा ना, डर लग रहा है इसको धोने से। मतलब कभी कभी पहना करूँगी जब खुश होंगी तो। तो मिलते हैं एक अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सब अपना बेहद ख्याल रखें। बाय बाय। अभी जा रही हूँ उसको रखने और <clears throat> शुरुआत करूँगी। मतलब मुझे एक हॉल शूट करना है तो उस हॉल को मैं शूट करने जा रही हूँ। तैयार होंगी, तैयार नहीं होंगी मतलब कि सिर्फ कपड़े चेंज करूँगी थोड़ा सा।